नमस्कार, मैं dr shradha vasisht आपका sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। बड़े इंतज़ार के बाद दिल्ली के शिक्षा विभाग ने 24 अप्रैल को नोटिफिकेशन जारी कर EWS category, DG category और children with special needs category के तहत दाखिले के लिए जानकारी दे दी। यह कहा गया कि 30 अप्रैल से ऑनलाइन फॉर्म निकल जाएंगे, 15 मई तक फॉर्म भरे जाएंगे और 20 मई को पहला कंप्यूटराइज्ड ड्रॉ संपन्न करवाया जाएगा। सारी महत्वपूर्ण जारी नोटिफिकेशन में जानकारी नोटिफिकेशन में दी गई, लेकिन वह जानकारी जिसे पढ़कर हम सभी को बहुत ही आश्चर्य हुआ और कहीं ना कहीं निराशा भी हुई, वह थी कि EWS category की Income Limit को 1 लाख ही रखा गया, पिछले सालों की तरह उसे बढ़ाकर 2.5 लाख नहीं किया गया। आप सभी को याद होगा, पिछले कुछ हफ्तों में मैं आपके लिए जानकारी लाई थी। मेरे अलावा बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल जो टीवी पे आप न्यूज़ चैनल दे-, देखते हैं वह भी आपके लिए जानकारी लाए थे। इसके अतिरिक्त बड़े-बड़ी वेबसाइट्स भी इस संबंध में आपके लिए जानकारी लेकर आई थी। बताया गया था कि माननीय दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश के बाद अब वह सभी अभिभावक जिनकी सालाना आय 2.5 लाख रुपए तक है, जो कि दिल्ली के निवासी हैं, वे अपने बच्चों का EWS category के तहत दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों में दाखिला करवाने के योग्य हो जाएंगे। लेकिन जैसे ही ये नोटिफिकेशन आई तो कहीं ना कहीं माँ-बाप को जो इस नए नियम के तहत लाभ उठा सकते थे उन्हें निराशा हुई, क्योंकि नए जो नोटिफिकेशन है उसमें EWS category की Income Limit पिछले साल की तरह ही 1 लाख तक ही रखी गई, उसे 2.5 लाख तक नहीं बढ़ाया गया। इस संबंध में इंडियन एक्सप्रेस डॉट कॉम में एक छपे आर्टिकल में यह कहा गया, जो कि जानकारी संबंध में दी गई, उन्होंने कहा कि दिल्ली हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया था, Income Limit को बढ़ाना था, लेकिन अभी भी इस साल भी वह 1 लाख है। ऐसे में जब दिल्ली के शिक्षा विभाग से इस संबंध में जानकारी प्राप्त की गई तो दिल्ली के शिक्षा विभाग ने इस संबंध में कोई भी जवाब देने से या इस पर कोई भी प्रतिक्रिया देने से मना कर दिया। The Delhi government refused to comment on why the income cap has remained rupees 1 lakh in new circular. हम सभी ये मान के बैठे थे कि माननीय दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश के बाद दिल्ली का शिक्षा विभाग अब Income Limit को बढ़ाकर 2.5 लाख कर देगा, लेकिन वह नहीं हुआ, जिस वजह से बहुत से अभिभावक चिंतित हैं, परेशान हैं और यह सोचा जा रहा है कि वह क्या वजह रही होगी कि माननीय दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश के बाद भी दिल्ली के शिक्षा विभाग ने Income Limit को बढ़ाया नहीं है। यदि इस संबंध में मुझे कोई भी जानकारी मिलती है या फिर दिल्ली का शिक्षा विभाग इस संबंध में कोई आधिकारिक घोषणा करता है या फिर कोई और महत्वपूर्ण जानकारी न्यूज़ पर आती है या बड़े अखबार में छपती है, वह मैं आपके लिए लेकर आऊँगी। और हाँ, याद रखिएगा, आपके साथ मैं भी चिंतित हूँ, क्योंकि मैं भी कहीं ना कहीं यह मानकर चल रही थी कि माननीय दिल्ली हाई कोर्ट के अधिकार के बाद नियम तो अपने आप ही बदल गया है, लेकिन नई नोटिफिकेशन के आते कहीं ना कहीं मुझे भी निराशा हुई है।
उम्मीद करती हूँ जानकारी से आपको लाभ होगा। आप मुझे dr shradha vasisht को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।